Hi welcome to Exotic Pet Association my name is Nishan दोस्तों Delhi से अवेलेबल कुछ बेहतरीन ब्रीड की पपीज़ की वीडियो कवर कर रहे हैं। ये वीडियो में काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में सारे और ग्रोथ में सारे पपीज़ होने वाले हैं और ऑल ओवर इंडिया तक सारे पपीज़ डिलीवरी हो जाएगा। कुछ टोकन अमाउंट देके आप इंडिया के कहीं से भी पपी मंगा सकते हो, मतलब ब्रीडर प्राइस में ही सारे पपीज़ अवेलेबल है और Cash On Delivery का भी जैसे ऑप्शन भी हो गया। तो जिनको भी रिक्वायरमेंट होगा नंबर दिया जाएगा, उसमें कॉन्टैक्ट करके डिटेल ले सकते हैं। और दोस्तों शुरू करने से पहले बोलना चाहता हूँ, मेरे चैनल पे कुछ गिव अवे चल रहा है जर्मन शेफर्ड का, कल्चर स्पीच का और रोटवीलर का। उसमें भी पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरा तो सब्सक्राइब करके रख देना। और गिव का वीडियो का लिंक भी आपको अभी ऊपर एक मिनट के आसपास में ऊपर आई बटन में, नहीं तो एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आ, बहुत ही बेहतर क्वालिटी के ब्लैक एंड व्हाइट कलर में shitzu पपीस अवेलेबल है मेरा सेलर के पास एट Delhi, और Delhi के साथ ऑल ओवर इंडिया तक भी बहुत आसानी से डिलीवरी हो जाएगा। सो, बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में सारे पपीज़ है, बहुत ही एक्टिव पपी है। ये तो फिलहाल एक दिखा रहे बट तीन चार पपी इनके पास अवेलेबल है। बहुत खूबसूरत हेल्थ की, ग्रोथ की और कलर कोड की। सो रिक्वायरमेंट होने से दोस्तों सेलर का नंबर दिख रहा है, उसमें कांटेक्ट करके आप डिटेल वगैरह ले सकते हैं। आ, बहुत जल्दी पपी आ, बड़ा हो जाता है shitzu जैसे ब्रीड, आ, मतलब बहुत जल्दी तीन चार महीने में ही फुल साइज़ में ये आ जाता है। तो बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में छोटा ब्रीड होता है, हेल्दी ब्रीड होता है, बहुत ज़्यादा जगह का भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह भी कराने का ज़रूरत नहीं है। अगर कहीं पे लेके जाना है तो फाइव फुट टेन फुट का एक केज में बिठा के आप आराम से लेके जा सकते हैं। और घर में जिनको आ, आ, जो लोग अपना पप्पी को, डॉगी को सोफ़ा पे, बेड पे अलाउ करते हैं, उनके लिए ये ब्रीड है। काफ़ी बेहतरीन और खूबसूरत, बहुत ही हेल्दी ब्रीड है ये। और खाना वगैरह भी बहुत कम कम आ, कम लगते हैं, मतलब मेंटेनेंस का भी खर्चा भी बहुत ही कम है। मोटा मोटी मान लीजिए eight hundred to thousand twelve hundred के बीच में अगर वो वैक्सीन वगैरह नहीं रहा तो एक से जो सब ब्रीड आप बहुत आसानी से पाल सकते हैं। सो, और बहुत वेराइटी कलर में भी अवेलेबल होता है shitzu सब ब्रीड। ये तो ब्लैक एंड वाइट कलर में अवेलेबल है। सो, दोस्तों जिनको भी ऐसी बेहतरीन ब्रीड की ब्रीड की रिक्वायरमेंट था, खोज रहे थे, सेलर के साथ कॉन्टेक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले सकते हैं। बाकी आते हैं अभी प्राइस के ऊपर। आ, ऐसे तो बहुत बहुत जगह पे प्राइस बहुत बहुत डिफरेंट है। आ, कुछ कुछ जगह पे थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड तक भी कोई कोई बड़ा बड़ा यूट्यूबर लोग मांग रहे हैं घर में ब्रीड होने वाले shitzu पप्पी की। आ, एक चैनल का नाम बना लिया इन लोगों ने, थोड़ा सा व्यूअर्स बेस बना लिया तो प्राइस थोड़ा काफ़ी ज़्यादा करके बे, बेच सकते हैं। बट मेरा चैनल पे आपको डायरेक्ट ब्रीडर से आपको मिल रहा है, वही ब्रीडर प्राइस में बहुत ही चीप रेट में पपी अवेलेबल है, वो भी हंड्रेड परसेंट प्योर क्वालिटी की। ये आपका ट्वेल्व टू थर्टीन थाउजेंड के बीच में ऐसी ब्रीड के पपी की प्राइजेस है। सो रिक्वायरमेंट से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले लेना।
नेक्स्ट अगेन दोस्तों सेम सेलर के पास ही Delhi में ही अवेलेबल है shitzu की और एक बेहतरीन पपी। दो महीने के आसपास में मेल पपी है और वैक्सीनेशन वगैरह भी हो गया। तो shitzu जैसे ब्रीड आप जब भी ले तो छोटा ब्रीड है, बहुत हल्का ब्रीड है, वैसे तो बीमारी वगैरह कम होता है but as a as as a owner और एज ए मतलब पेट ओनर आपका और हमारा फ़र्ज़ होता है कि हम लोग जब भी पप्पी को नए घर में लेके जाए या अपने घर में लेके आए तो पहले उसका जो हेल्थ हेल्थ है हेल्थ के ऊपर हमको ध्यान देना चाहिए। तो ज़रूर से ज़रूर आप वैक्सीनेशन वगैरह किया हुआ पप्पी मिले तो और भी अच्छा है बिकॉज़ वैक्सीनेशन के बाद या वैक्सीनेशन के टाइम पे ही जो थोड़ा बहुत इश्यूज़ हो सकता है, छोटे पपीज़ का हो सकता है, उसके बाद उतना ज़्यादा कोई इश्यूज़ नहीं होता है। तो ये दो महीने के आसपास में फर्स्ट वैक्सीन कंप्लीट किया गया पप्पी है, मेल पप्पी है। काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी में, हेल्थ में, ग्रोथ में, कलर में है पप्पी और होपफुली बहुत ही एक्टिव पप्पी है। सो जिनको भी ये पप्पी की रिक्वायरमेंट है या पप्पी देख के अच्छा लग रहा है, सेलर के साथ कॉन्टेक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले सकते हैं। डिलीवरी भी ये भी ऑल ओवर India तक हो जाएगा फ्रॉम Delhi. और प्राइस की अगर बात करेंगे ये तो ये भी फिफ्टीन थाउजेंड के नीचे के प्राइस में ये पपी भी अवेलेबल है। तो दोस्तों रिक्वायरमेंट होने से सेलर का नंबर दिख रहा है, उसमें कॉन्टैक्ट करके और डिटेल ले सकते हैं। हाँ तो दोस्तों सेम सेलर के पास ही अगेन अवेलेबल है और एक छोटा ब्रीड फ्लैट अपार्टमेंट या छोटा घर के लिए या बहुत ज़्यादा जिनके पास टाइम नहीं है उनके लिए परफेक्ट ब्रीड है, उनके लिए बहुत बेहतरीन ब्रीड है, खूबसूरत ब्रीड है, वो बहुत आसानी से रख सकते हैं ऐसे ब्रीड, वो है beagle ब्रीड। और फुल मार्किंग में पपी अवेलेबल है, काफ़ी खूबसूरत हेल्थ में ग्रोथ में पपी अवेलेबल है beagle की। और वैसे भी बहुत बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में है। जिनके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, जो लोग बहुत ज़्यादा टाइम एफोर्ड नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते अपनी पप्पी को, डॉगी को, उनके लिए परफेक्ट ब्रीड है। घर में अगर रखना चाहते हैं सिक्स टू एट आवर्स तो आप तो टेन आवर्स आप अकेले अगर रखना चाहते हैं beagle जैसे ब्रीड तो बहुत आसानी से घर में रख सकते हैं और आप अपने काम पे जा सकते हैं बिना हल्ला गुल्ला किए, बहुत आसानी से ये रहता है। बट अगर छोड़ के जा सकते हैं तो जा रहे हैं तो एक एक चीज़ का ध्यान रखें, आपका जो कीमती सामान वगैरह है वो थोड़ा सा आप उससे दूर रखना, थोड़ा सा ऊपर जैसे रख देना, ताकि ये वो, क्योंकि beagle जैसा ब्रीड ये सब बहुत ज़्यादा काट सकते हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब कर सकते हैं। तो थोड़ा अगर बचा के रखेंगे अपने कीमती सामान को तो बहुत आसानी से beagle जैसा ब्रीड को आप घर में अकेले रख जा सकते हैं। और बहुत ही बेहतरीन ब्रीड है, हेल्दी ब्रीड है, बहुत एक्टिव ब्रीड है, जिनको भी रिक्वायरमेंट है ऐसे बेहतरीन ब्रीड का फिफ्टी डेज़ के आसपास में सेलर के साथ कॉन्टैक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले सकते हैं। मेल और फीमेल बोथ पपी इनके पास अवेलेबल है। टेन थाउजेंड के आसपास में प्राइस है, लोकेशन Delhi में है एंड Delhi के साथ ऑल ओवर महाराष्ट्र तक बहुत आसानी से डिलीवरी हो जाएगा।
हाँ नेक्स्ट दोस्तों सेम सेलर के पास ही अवेलेबल है बिशन प्राइस की पपी। बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में बहुत ही एक्टिव बिशन प्राइस की पपी है। अप्रोक्सीमेटली वैक्सीनेशन फ़र्स्ट हो गया है और सेवेंटी डेज़ का यानी ढाई महीने की आसपास की पपी की एज है। बहुत खूबसूरत पपी है, हेल्दी पपी है, बहुत प्यारी पपी है और ब्रीड भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत ब्रीड है। फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास में पर पपी की प्राइजेस है, जो कि बहुत एक रीजनेबल प्राइस है। सो जिनको भी ये प्राइस में ये बिशन प्राइस की पपी की रिक्वायरमेंट है या पपी देखिए अच्छा लग रहा है, लेने का मन मन हो रहा है, सेलर के साथ कांटेक्ट करके डिटेल ले सकते हैं। फ़ोन नंबर दिख रहा है, उसमें कांटेक्ट करके डिटेल ले सकते हैं। और यहाँ तक जितने पपीज़ देखे सारे सेम सेलर के पास ही अवेलेबल है और आगे में भी दो तीन ब्रीड कवर होने वाले, वो एक अलग एक सेलर से है, बट Delhi लोकेशन से ही है पपीज़। देन दोस्तों लास्ट बट नॉट लीस्ट Labrador की बहुत बेहतरीन क्वालिटी के पपीज़ अवेलेबल है। अगेन अलग एक सेलर के पास Delhi में। ये ढाई से तीन महीने के आसपास में पपी की एज है। काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में हैप्पी पपी है, हैप्पी बोन की पपी है। बहुत अच्छे हेल्थ में है, ग्रोथ में है और एज भी बहुत काफ़ी अच्छा एज है। वैक्सीनेशन डिवॉर्मिंग वगैरह हो गया है। ये एज में लेने से एक रिस्क जो फैक्टर है उससे थोड़ा सा बाहर है, तो काफ़ी अच्छी तरीके से आप रख सकते हैं, पपी ले सकते हैं, कोई इशू होने वाला नहीं है। बिकॉज जो जो थोड़ा सा अर्जेंसी टाइम होता है या थोड़ा सा रिस्की टाइम होता है वो ऑलरेडी चला गया, तो अभी बहुत आसानी से रख सकते हैं ये एज में पपी। सो बेहतरीन क्वालिटी में हेल्थ में ग्रोथ में पपी है, बहुत ही एक्टिव पपी है, हेल्दी पपी है। जिनको भी रिक्वायरमेंट है सेलर के साथ कॉन्टैक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले सकते हैं। प्राइस भी मान के मान के चलिए टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड के बीच में ये पपी का भी प्राइस है, जो कि बहुत ही एक रीजनेबल प्राइस है। सो दोस्तों रिक्वायरमेंट होने से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके आप और बाकी डिटेल वगैरह ले लेना। डिलीवरी का ऑप्शन भी ऑल ओवर इंडिया तक हो जाएगा बहुत आसानी से। और Delhi Delhi या Delhi के आसपास से जो है वो एक बार जाके पपी देख सकते हैं। और जितने पपीज़ देखे सारे पपीज़ Delhi में अवेलेबल है, दो अलग सेलर के पास से, एंड ऑल ओवर इंडिया तक with addition delivery charges delivery भी हो जाएगा।